तो देखिए इस लेशन में आपको एक छोटी शी स्टोरी दिये है जिसमें एक जो रामदिन नामक किसान थे उन्होंने अपने चार बेटों की क्या लिए या पर परिक्षली है और किस तरीके से उन्होंने परिक्षली या फिर गड़ा धन मींस क्या कहा पर गड़ा हुआ धन सुन्दरपुर गाउ था उसका ये किसान था जिसका नाम था रामदिन और उसके कितने बेटे थे चार बेटे थे रामदिन स्वयम तो बहुत परिश्रमी था पर उसके चारों बेटे बड़े आलसी थे तो देखिए जो किसान था रामदिन वो खुद परिश्रमी था मिंस म तवे कि यहां पर समझी नहीं थी कि हमें क्या काम करना चाहिए वो सिर्फ अपना टाइम वेस्ट करते थे इदर उदर बेट के आराम से सिर्फ गप्पे मारते थे तो इसके कारण उसके चार बेटों की जो पिता जी थे रामदीन वो परिशान हो चुके थे कि बच्चों को हम लोग किस तरीकी से समझाए कि उन्हें अपना काम समझ में आ जाए उसे हमेशा बेटों के भविश की चिंता सताया करती थी क्योंकि अभी अगर उसके बेटे बड़े हो गए है तो उनको खेत में काम करना चाहिए था लेकिन अगर वो काम नहीं कर रहे थे तो इससे क्या हो कि पिता जी है वो क्या हो जाएंगे परिशान हो जाएंगे कि बचों का भविश क्या होगा आगर उनको काम ही नहीं करेंगे आगे जाके तो इनको खेलाएगा वह दिन रात यहीं सोचा करता कि बेटे अपना playing किसे पालेंगे एक रात वूर इनी विचारों में खोया था त इनको कुण पालेगा, इनको खाना कुण खिलाएगा, तबी क्या हुआ कि जो पत्नी थी उसने जीजकते हुए, जीजकते हुए मिन्स क्या थोड़ा सा डरते हुए एक उपाय सुझाया, उपाय सुनकर वो कुछ देर सोचता रहा, फिर एका एक कुछी से उचल पड़ा, तो उपाय क्या था वो आगे हमें समझ में आएगा अगली सुबह रामदिन ने अपने चारों बेटों को बुला कर कहा मैं और तुमारी मा अपूडे हो गए हैं हम दूर तीत यात्रा पर जा रहे हैं मैंने खेत में धन गाड़ कर चिपा रखा है यदि कोई जरूरत पड़े तो उसे निकाल कर उपयक कर लेना तो इस तरीके से उन्होंने एक आइडिया लगया था और कौन सा आइडिया था वो आगे हम देखेंगे लेकिन यहां पर उन्होंने क्या क्या था कि दूसरे दिन जैसे वो उठते हैं अपने चारों बच्चों को बुलाया और कहा कि मैं और त तो उसे आप निकाल कर यूज कर लेना गड़े हुए धन के बास सुनकर बेटे खुश हो गए क्योंकि उन्हें ऐसे लग रहा था कि अभी कुछ काम नहीं करना है बिना काम किये ही जब भी हमें जरूत पड़ेगी धन निकाल लेंगे और फिर जो भी हमें चाहिए वो वे मन ही मन खुश हो गए कि अब कुछ दिनों तक पिता जी का बंदन भी उन पर नहीं होगा क्योंकि पिता जी घर में रहते हैं तो क्या होता है थोड़ा सा तो बंदन हर बच्चे पे होता है कि काम ऐसे करो या फिर काम करना चाहिए और इनके तो चारो बेटे जो थे सब कुछ सामान्य चलता रहा पर उसके बाद देखिए या पर आपको पिक्चर दिया है तो इस तरह के से वो दोनों भी क्या करते हैं तिरते यात्रा के लिए निकल जाते हैं और चारो जो बेटे हैं वो घर पे रहते हैं उनके पास का धन और घर का धन्या समापत होने लग अब चारो बायों को चिंता हुई उन्हें अपने पिता जी की कही बात याद आ गई कि जरौत पढ़ने पर खेत में गड़ा धन निकाल लेना है अभी दिरे दिरे करके पैसे भी खतम हो रहे थे धान ने खतम हो रहा था अभी उनको याद आया कि पिता जी ने कहा था कि दिखाई नहीं देगा क्योंकि उन्हें धन निकालना था वे दो तीन राते खेत को खोते रहे पर कहीं भी उन्हें गड़ा हुआ धन नहीं मिला क्योंकि एक्चुल में वहाँ पे धन था क्या या फिर धन नहीं था तो फिर क्या था वो हम देखेंगे तो उन लोगों ने द हताश हो करवे चारों अपने घर लोट रहे तबी राम दिन के परम मित्र हरिनात ने पूछा तुम सब ठके हुए क्यों हो तो यहाँ पे जब उन्होंने खेद की क्या कर रहे थे खोद रहे थे लेकिन उनको वहाँ पे कुछ भी नहीं मिला और दो तीन रात तक वह यहीं कर र राम दिन जो थे उनके मित्र जो हरिनात थे उन्होंने कहा कि तुम सब लोग इतने ठके हुए क्यों हो कारण जानने के बाद हरिनात ने उन चारों को सला देते हुए कहा तुम लोगों ने खेद खोदी लिया है अब उसमें बीज बोदो क्योंकि अलग से तो वो लोग आपकी खेती भी हो जाएगी चारों भाईयों के उदास चेरों पर खुशी की लेहर दोड़ गई क्योंकि उनकों यह समझ में आया था कि अभी इतना तो काम करी लिया है तो बीज भी बो देते जिन से हम लोगों का फायदा हो जाएगा उन्होंने हरिनात के कहे अनुसार ही कि क्या उन्होंने क्या किया जो भी उन्होंने खेत को खोद के रखा था, उस मिट्टी में वेच को बो दिया खेत में caterpillar नंचे आँगूर निकल आये उन्चारों के मन में उस्छा जा गया वे निराई उड़ाई बो जो खेती की काम होते बीज बोने के बाद वो अभी दिरे-दिरे काम करने लगे थे फसल बहुत अच्छी हुए क्योंकि उन्होंने मेहिनत की थी काम क्या था तो फसल भी अच्छे से आही थी हरिनात काका को धन्यवा देकर वे फसल को बादर में बेशने के लिए जाने की तैयारी में जुट गई क्योंकि हरिनात काका जोती हो उनके कारण ही उन्होंने क्या किया था खेती की शुरुवत की थी उसे समय तिर्त यातर से रामदिन और उनकी पतनी लोटाए माता पिता के आते ही बेटों ने उनके चरंश पर्ष किये गाड़ी में लदे आनाच के बोरे देखकर रामदिन ने कहा अब तुम्हें खेत में गड़े धन का रास समझ में आ गया होगा मींस यहाँ पर उन्होंने क्या किया था अपने बच्चों को बोला था कि आपको खेत खोदना है वहाँ से धन निकालना है लेकिन एक्च्वल में धन कोंसा था कि जो फसल उगाते है किसन वही उनका असली धन होता है और उनके चारों जो बेटे थे वो काम करने के लिए तय प्यार नहीं थे तो उन्हें धन के बारे में जब पता चला तब जाके उन्होंने खेत को खोदा था वहाँ पे बीज लगाये उसके बाद उन्होंने फसल निकाली थी चारों ने सीरी लाकर स्विकार किया और कहा हा पिता जी अब हम यहीं भी समझ गए है कि यह भी समझ कई पर भी जमिन में आपको डायरेक्ली कोई भी सोना या धन नहीं मिलता है अगर आप महिनत करते हो परिश्रम करते हो तब जाके आपको कोई भी काम हो खेती हो या फिर कोई और भी काम हो जहां पर परिश्रम करते हो महिनत करते हो हाड़वर करते हो तब आपको कुछ न परिश्रम से ही धन कमाया जा सकता है तो बच्चों को यहाँ पर समझ में आ जाता है कि अगर हमें धन चाहिए तो उसके लिए काम करना जरूरी है और चारों बच्चे फिर खेती करने लगते हैं और उन्होंने वहाँ पर काफी अच्छा आनास भी उगाया था इस तरीके से आपको यही छोटा सा लेशन दिया है जिसमें चोटी से स्टोरी दिए यहे काफी अच्छी है जिससे आपको यह सिख मिलते हैं कि परिश्रम करना जरूरी होता है अगर जप आप कोई भी काम करते हो तो आपको दिमाग में रखना है कि आपको महिनत करनी होगी जैसे कि आप लोग student हो तो आपको काम क्या है पढ़ाई करना अगर आप पढ़ाई करोगे तो अब इसलिए आपके marks अच्छे ही आएंगे वही आपका परिश्रम होगा और महिनत का फॉल आपको अच्छा मिलेगा तो I hope student आपको लेसन अच्छे से समझ में आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब जरूर कीजे